संवाददाता OP Yadav हमारे साथ जुड़ रहे हैं, हम उनसे बातचीत करेंगे। ओपी, जो पिछला हमारा अनुभव रहा है उसके अनुसार अभी तो ये शुरुआत है, जैसे जैसे ठंड बढ़ती जाएगी ये प्रदूषण का स्तर और बढ़ता जाएगा। इसके पीछे जो कारण आ रहे हैं वो पराली जलाने का कारण आ रहा है और पराली जलाने को लेकर के हम सवेरे भी बात कर रहे थे कि केंद्र की ओर से विभिन्न राज्यों को, खासकर पंजाब को भी वित्तीय सहायता दी गई है। दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की सरकार है, पंजाब में भी उन्हीं की सरकार है, उसके बावजूद भी कुछ लग नहीं रहा है कि कुछ ठोस इस दिशा में किया जा रहा है। क्या कुछ कहेंगे आप?
जी, Delhi NCR में अभी धीरे धीरे हल्की गुलाबी सर्दी की आहट बढ़ रही है। वहीं दिवाली के बाद प्रदूषण के जो स्तर बढ़ा उससे NCR के लोगों की चिंता बढ़ गई है।
हम्म।
हालाँकि ये प्रदूषण दिवाली की वजह से नहीं है, ये प्रदूषण पराली की वजह से है, क्योंकि बीते अगर एक महीने का आप रिकॉर्ड देखें तो जो वायु गुणवत्ता सूचकांक लगातार बढ़ता जा रहा है।
बिल्कुल।
और अभी आज का ही अगर आप देखें तो दो सौ चौंसठ ए क्यू आई था, रविवार का दो सौ उनसठ था, इससे पहले भी 260 देखा गया। तो लगातार ये इजाफा पराली की घटनाओं की वजह से देखा गया है। लेकिन इसमें सबसे बड़ी कमी जो सामने आई है वो पंजाब सरकार की आई है, क्योंकि पिछले एक महीने से केजरीवाल ये दोहराते रहे हैं कि पराली को लेकर हम एक कार्यनीति बनाएंगे, एक अलग से दल गठित किया जाएगा, किसानों के लिए कई तरह की सहूलियत दी जाएगी। पिछले छः महीने से ये केजरीवाल सरकार द्वारा जो राग अलापा जा रहा था उसमें कार्यनीति के मामले में जीरो आउटपुट नीचे देखा गया। इसी वजह से किसानों ने न केवल इसमें ज़्यादा गंभीरता दिखाई, बल्कि पिछले दस दिन का रिकॉर्ड देखो तो हज़ार से भी अधिक घटनाएं पराली जलाने की देखी गई है और औसत प्रतिदिन पचास घटनाएं ऐसी पंजाब में अकेले घटित हो रही है। और जब ये हवा का रुख दिल्ली की तरफ बढ़ता है तो इनकी घटनाओं के चलते यहाँ दिल्ली में प्रदूषण का मानक बढ़ जाता है। हालांकि सितंबर अक्टूबर में ये पिछले साल की तुलना में देखें समान अवधि में तो ये इस बार थोड़ा कम देखा गया है, लेकिन ये कोई केजरीवाल या पंजाब सरकार की कार्यनीति की वजह से नहीं है, बल्कि दक्षिण पश्चिम मानसून का जो विक्षोभ आया और बारिश हुई 115 मिलीमीटर बीते 15 दिन पहले, तो उस बारिश की वजह से वायु प्रदूषण कम हुआ और तापमान साफ होने से इसमें कमी देखी गई है। लेकिन उसके बाद जब केजरीवाल सरकार ने लगातार दावे किए कि हम हज़ार रुपये प्रति हेक्टेयर के हिसाब से किसानों को पराली न जलाएं और उसका मुआवजा देंगे, लेकिन जमीनी स्तर पर ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। सबसे बड़ी बात यह रही कि जो कृषि का मामला है वो राज्यों का विषय रहता। केंद्र सरकार लगातार बार बार इस चीज़ को दोहराती रही कि केंद्र इस मामले में न केवल वित्तीय राशि देगा बल्कि हर तरह की मदद भी करेगा। अभी पिछले दिनों संगरूर में केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी ने ये इसका संयंत्र का उद्घाटन किया था ताकि पराली जलाने के बजाय इसका बायोफ्यूल यूज किया जाए। हालांकि दिल्ली सरकार ने इसमें कुछ किया नहीं है, न पंजाब सरकार ने किया। पिछले साल का अगर बात करें तो 900 करोड़ रुपए से अधिक की राशि भारत सरकार ने राज्यों को दी थी ये पराली और जो फसल अवशेष प्रबंधन के लिए, लेकिन उसका भी कहीं पैसा खर्च नहीं किया गया। अभी हाल ही में 600 करोड़ रुपए से अधिक की राशि फिर से केंद्र द्वारा दी गई है, लेकिन इन सब चीज़ों का जीरो आउटपुट आने की मुख्य वजह रही राज्य सरकार की लापरवाही और किसानों के बीच जागरूकता न होने की वजह। और यही वजह कि आज दिल्ली में पचास फीसदी बच्चों में न केवल खांसी जुकाम और इस तरह की बीमारी हो रही है, बल्कि उनतीस फीसदी बच्चों में अस्थमा जैसी बीमारियों का भी प्रकोप देखने को मिल रहा है। और ये एक भयानक स्थिति है कि आने वाले दिनों में, क्योंकि अब जब ठंड जैसे जैसे बढ़ेगी वैसे वैसे ये प्रदूषण के मानक भी बढ़ते जाएंगे। तो इस पर लगाम लगाने के बजाय केजरी सर, केजरीवाल सरकार ने केवल फौरी तौर पर भाषण दिया और इसका रिजल्ट ग्राउंड पे जीरो रहा, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि पिछले छः महीने से लगातार इस बातों को दोहराया जा रहा था कि पंजाब से इस बार पराली की घटनाएं नहीं होंगी, लेकिन ये हुआ नहीं ऐसा।
ओपी ओपी ओपी, बच्चों को क्या खुद हमारे भी एक दो दिन से बिल्कुल पूरे खराश हो रही है गले में, आंखों में जलन हो रही है।
जी
तो सवाल ये है कि जो आपने बताया कि दक्षिण पश्चिम विक्षोभ आया था उसकी वजह से इस बार आज की डेट में थोड़ा सा कम है पिछले साल की अपेक्षा, लेकिन अब ठंड बढ़ने वाली है और सब दिल्ली वाले जानते हैं कि आने वाले समय में और परेशानी होगी। तो बहुत संक्षेप में बताइएगा, क्या मौसम पे ही सब कुछ निर्भर रहेगा या कुछ होने वाला है?
जी, अगर ये पराली को रोकने की घटनाओं के संदर्भ में मैं बात करूं तो हालांकि अब क्या जो खरीफ की फसलों की कटाई का कार्य लगभग लगभग पूरा हो गया है और जहां पर ये फसल अवशेष बचे वहां किसान ये पराली को जलाने की घटनाओं में थोड़े थोड़े इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन जागरूकता की कमी और सरकारी जो अवेयरनेस का कैंपेन के बारे में पता नहीं होने की वजह से किसानों ने ऐसा कई जगह घटनाओं को अंजाम दिया।
हम्म।
लेकिन उम्मीद ऐसी की जा रही है कि धीरे धीरे ये किसानों के बीच जो पराली की घटना है वो कम होगी। लेकिन जो प्रदूषण का
चलिए, हम आशा करते हैं कि जो वहाँ की सरकार है वो वहाँ पर किसानों के बीच में जागरूकता फैलाएगी और पिछले कई सालों से ये काम चल रहा है जागरूकता फैलाने का। अब कितना जागरूकता फैल पाएगी और कितना आने वाले समय में जैसे जैसे ठंड बढ़ेगी कितना दिल्ली वालों की परेशानी दूर होगी, ये देखना होगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका ओपी हमसे बातचीत करने के लिए। अगली खबर की ओर हम चलेंगे।